नेक्स्ट क्वेश्चन है 21, इसके थ्री पार्ट्स हैं। ओके, तीन पार्ट्स हैं इस क्वेश्चन के। तो फर्स्ट पार्ट में देखो क्वेश्चन में गिवन है हमें x equals to thirty, x की वैल्यू थर्टी डिग्री है, तो प्रूव करना है हमें कि sine three x is equals to three sine x minus four sine cube x. Okay, तो हम सिंपली पहले x की वैल्यू पुट कर देते हैं। मीन्स पहले क्वेश्चन में हमें प्रूव करना है साइन थ्री एक्स, x का मतलब थर्टी, यानी कि थ्री मल्टीप्लाई थर्टी करेंगे यहाँ पे। ओके, और ये किसके इक्वल है, ये हो गया साइन थ्री थ्री जा नाइन, नाइनटी हो गया साइन नाइनटी, है ना। ये क्या थी हमारी लेफ्ट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड क्या है हमारी, राइट हैंड साइड है थ्री साइन एक्स की जगह क्या पुट करेंगे thirty, sine thirty minus four sine cube x, यानी कि साइन एक्स की वैल्यू है थर्टी, उसका क्या करना है, क्यूब करना है। ओके, तो पहले हमें वैल्यूज क्या चाहिए, एक वैल्यू चाहिए साइन नाइन्टी की और चाहिए साइन थर्टी की। तो फटाफट वैल्यूज लिख लेते हैं पहले तो। देखो साइन थर्टी क्या होता है वन बाय टू और साइन नाइन्टी क्या होता है वन। तो हम वापस से लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या है साइन नाइन्टी, जो कि क्या होगा वन। अब हम लेते हैं right hand side. Right hand side क्या है three sine thirty minus four sine cube thirty. चलो फिर इसको सॉल्व करते हैं। थ्री साइन थर्टी की value one by two multiply one by two minus four multiply sine thirty, sine thirty हो गया वन बाई टू और उसका क्या करना है हमें क्यूब करना है। ओके, चलो फिर सॉल्व करो इसको। Three upon two minus four, one का क्यूब क्या होता है वन और टू का क्यूब होता है एट, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। तो हमारे पास आंसर क्या आया three by two minus one by two. LCM क्या आएगा two, three minus one, three minus one क्या होता है टू, अपॉन में भी टू, आंसर क्या आ गया वन। ये भी वन और लेफ्ट हैंड साइड भी वन, राइट हैंड साइड भी वन। तो हम क्या लिखेंगे left hand side is equals to right hand side answer. Next जो है ट्वेंटी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है, x की वैल्यू थर्टी है, थर्टी डिग्री, और हमें प्रूव करना है tan two x is equals to tan two tan x minus one tan square x. तो पहले हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या है टेन टू एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करना है हमें टू एक्स यानी टू मल्टीप्लाई एक्स, और एक्स की जगह क्या पुट करना है थर्टी। तो हमारे पास आंसर क्या आता है टेन सिक्सटी, और टेन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रूट थ्री। ये तो होगी लेफ्ट हैंड साइड। अब करते हैं बात राइट हैंड साइड की। राइट हैंड साइड क्या है, two tan x upon one minus tan square x. तो यानी कि टू टेन एक्स की जगह thirty degree upon one minus tan square x की जगह टेन स्क्वायर थर्टी डिग्री। अब जो टेन थर्टी है, टेन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट थ्री होती है टेन थर्टी की वैल्यू। तो पुट करेंगे इसको टू टेन थर्टी यानी कि multiply one by root three upon one minus tan thirty का स्क्वायर यानी कि वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर करना पड़ेगा हमें। सोल्व करेंगे तो ये हो गया two by root three upon one minus one का स्क्वायर वन और रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा थ्री। ओके, अब इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो टू बाई रूट थ्री तो एज इट इज रहेगा, टू बाई रूट थ्री। यहाँ पे देखो इसके अपॉन में वन लिख लेंगे तो एलसीएम क्या हो जाएगा थ्री, और देखो अब थ्री है, वन को थ्री से डिवाइड करें क्या बचता है, थ्री बचता है, तो ऊपर क्या आ जाएगा थ्री माइनस थ्री को थ्री से डिवाइड करें तो one, three minus one. So answer क्या है हमारा two by three upon three minus one, two by three, two by root three upon two by three. अब क्या होगा देखो ये जो टर्म है डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो ये नीचे वाली टर्म क्या हो जाती है, नीचे वाली फ्रैक्शन रेसिप्रोकल। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिखेंगे हम two upon root three multiply, ये रेसिप्रोकल होके three by two, two by three क्या हो गया थ्री बाई टू, टू से टू कैंसिल, तो क्या बचा थ्री बाई रूट थ्री। देखो root three multiply root three क्या होता है, थ्री होता है, है ना, क्योंकि रूट थ्री का स्क्वायर करते हैं तो हमें पता है क्या हो जाता है, रूट हट जाता है, थ्री रहता है, इसका मतलब तो यही हुआ। तो इस थ्री की जगह मैं root three multiply root three upon root three लिख लूँ, इसके जगह तो एक रूट थ्री से एक रूट थ्री कैंसिल, तो हमारे पास आंसर क्या आया अकेला रूट थ्री, तो इसका आंसर क्या आया रूट थ्री। अब देखो जो राइट हैंड साइड है उसका आंसर क्या आया है रूट थ्री, और जो हमारी लेफ्ट हैंड साइड थी लेफ्ट हैंड साइड का आंसर भी क्या आया था रूट थ्री, यानी कि left hand side is equals to right hand side answer. तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी क्वेश्चन का third part, sine x is equals to root minus one cos two x upon two. X की वैल्यू है थर्टी, तो जो लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड क्या है साइन एक्स, एक्स की जगह क्या पुट करना है थर्टी, तो क्या हो गया साइन थर्टी, और जो साइन थर्टी है उसकी वैल्यू क्या होती है वन बाई टू। तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया लेफ्ट हैंड साइड का वन बाई टू। अब बात करते हैं राइट हैंड साइड की। राइट हैंड साइड क्या है, under root minus one cos square cos two x, sorry cos square x नहीं है ये कॉस टू एक्स है, अपॉन में टू। तो एक्स की जगह क्या पुट करना है हमें, एक्स की जगह पुट करना है thirty minus cos two multiply by thirty, क्योंकि ये स्क्वायर नहीं है, ये टू एक्स है, ओके स्क्वायर एक्स नहीं है, टू। तो ये क्या हो जाएगा, ये टू इंटू थर्टी क्या होता है सिक्सटी, तो ये हो गया कॉस सिक्सटी अपॉन में टू। अब देखो कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाय टू, तो इसको पुट करेंगे तो इसको सॉल्व करेंगे, देखो कैसे, वन माइनस कॉस सिक्सटी की जगह वन बाय टू अपॉन में टू, सॉल्व करो एलसीएम हो जाएगा टू, ये है मेन डिवीजन टू पूरी है रूट में, इन दोनों का एलसीएम लिया तो ये वन हो गया, तो क्या आया टू, और यहाँ पे हो जाएगा टू माइनस वन, क्यों वन को टू से डिवाइड करेंगे क्या होता है टू ही बचेगा, तो टू हो जाएगा टू माइनस वन। इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, रूट में टू माइनस वन, ये तो हो गया वन, अपॉन में क्या हो जाएगा टू, और ये हो गया मेन डिवीजन अपॉन में टू, इसके टू के अपॉन में मैं वन लेट कर लेता हूँ, तो ये रूट क्या होगा, ये पूरे में है। सो, अब हमें पता है नीचे वाली फ्रैक्शन जो है इसको मेन डिवीजन को मल्टीप्लाई में चेंज करती क्या हो जाती है रेसिप्रोकल, तो one by two, two by one क्या हो जाएगा वन बाई टू हो जाएगा, और one by two into one by two क्या होगा root one by four. One का रूट क्या होता है, देखो वन का रूट होता है वन और फोर का रूट क्या होता है टू। अब ये वन बाई रूट टू जो है हमने जो L H S left hand side देखा था उसकी वैल्यू भी वन बाई टू आ रही है, और जो राइट हैंड साइड है उसकी वैल्यू भी क्या आ रही है वन बाई रूट टू। तो इसका मतलब क्या हुआ L H S is equals to R H S answer. अब जो है ट्वेंटी वन का fourth part cos three x equals to four cos cube x minus three cos x. X की वैल्यू क्या दी हुई है क्वेश्चन में थर्टी। तो पहले लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड क्या है cos थ्री एक्स यानी कि cos थ्री मल्टीप्लाई थर्टी, तो क्या हुआ cos नाइन्टी, और हमें पता है cos नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, cos नाइन्टी की वैल्यू होती है जीरो। सो आंसर क्या आ गया लेफ्ट हैंड साइड का जीरो। अब राइट हैंड साइड की बात करते हैं, राइट हैंड साइड क्या है four cos cube x minus three cos x. So four cos cube x की जगह थर्टी है ना, x की वैल्यू थर्टी गिवन है, minus thirty degree three cos thirty degree.
कॉस थर्टी, देखो कॉस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो क्या होगा फोर कॉस क्यूब थर्टी यानी कि रूट थ्री बाई टू का क्यूब माइनस थ्री मल्टीप्लाई, ये भी मल्टीप्लाई होगा, बीच में कोई सिंबल नहीं होता तो मल्टीप्लाई होता है। कॉस थर्टी क्या होगा one root three by two. तो सॉल्व करते हैं इसको, फोर मल्टीप्लाई रूट थ्री का क्यूब क्या होगा थ्री रूट थ्री, ओके तीन बार करना पड़ेगा ना, root three multiply root three multiply root three, तो ये तो हो गया थ्री और ये क्या बच गया अकेला रूट थ्री। तो यहाँ पे टू का क्यूब क्या होगा eight minus three root three upon में टू। तो ये देखो ये फोर टू ज़ा एट हो गया, तो ये आंसर क्या आया three root three upon two minus three root three upon two. दोनों सेम डिजिट्स हैं तो दोनों का आंसर क्या होगा जीरो, और यही जीरो क्या है एल एच एस है, इसका मतलब L H S is equals to R H S answer होगा हमारा। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, इसमें ए और बी की वैल्यू दी हुई है, ए है 60, बी है 30, हमें प्रूव करना है cot A minus B cot A cot B, ये मल्टीप्लाई में है, cot A multiply cot B plus one cot B minus cot A. So prove करते हैं, पहले तो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं, वो क्या है कॉट ए माइनस बी, यानी कि कॉट ए की वैल्यू 60 तो 60 माइनस बी की वैल्यू 30 तो 30, तो क्या आया कॉट 30 है ना, और कॉट 30 की वैल्यू क्या होती है कॉट 30 होता है रूट थ्री, तो यहाँ पे आंसर क्या आया रूट थ्री। अब बात करते हैं राइट हैंड साइड की, तो राइट हैंड साइड क्या है cot A multiply cot B plus one upon cot B minus cot A. Values put करेंगे, कॉट ए यानी कि cot 60 multiply cot B, cot B का मतलब 30, तो कॉट 30 प्लस वन अपॉन में कॉट बी यानी कि कॉट 30 माइनस कॉट ए यानी कि कॉट 60। तो वैल्यूज देखो, कॉट 30 की वैल्यू तो रूट थ्री है और कॉट 60 की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री। तो वैल्यूज पुट कर देते हैं हम, कॉट 60 यानी कि one upon root three, cot 30 multiply में multiply root three plus one plus one upon cot 30 यानी कि root three plus cot 60 one by root three. अब देखो ये रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, तो क्या बचा वन प्लस वन यानी कि ऊपर तो हो गया टू अपॉन में रूट थ्री। अब देखो इसको एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है, तो एलसीएम क्या आएगा रूट थ्री, एलसीएम आएगा रूट थ्री, तो वन रूट थ्री के साथ क्या हो जाएगा डिवाइड करेंगे तो वन ही बचेगा, तो रूट थ्री और रूट थ्री का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा सिर्फ थ्री। ओके, तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई भी मान लो, रूट थ्री के साथ रूट थ्री क्या हो गया थ्री, और वन के साथ क्या होगा वन। ओके, तो यहाँ पे देखो two upon three plus one four upon four by three, ये मेन डिवीजन है। ओके, मेन डिवीजन को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो ये फ्रैक्शंस क्या हो जाती हैं, रेसिप्रोकल हो जाती हैं। अच्छा, क्वेश्चन में यहाँ पे देखो माइनस है, तो हमें यहाँ पे माइनस लेके चलना है। ओके, तो यहाँ पे माइनस करेंगे, थ्री माइनस वन तो ये होगा टू होगा, तो ये मल्टीप्लाई रेसिप्रोकल में हो जाएगा, तो वो क्या करेंगे two multiply two by three क्या हो जाएगा root three by two, two से टू कैंसिल, तो आंसर क्या आया हमारा रूट थ्री। अब देखो ये भी रूट थ्री है, आर एच एस को सॉल्व किया रूट थ्री आया, एल एच एस को सॉल्व किया रूट थ्री आया, इसका मतलब left hand side is equals to right hand side, answer.